श्री गुरु ग्रंथ साहब, गौड़ी महला तीजा। गुरुमुखी सेवा प्राण आधारा, हरि जी राखूं हिरदे उर धारा। गुरुमुखी शोभा साच द्वारा, पंडित हरि पढ़ो तजु विकारा, गुरमुखी पौजलो उतरो पारा। गुरमुखी विचों हਉਮੈ जाई, गुरमुखी मैलू न लागे आई, गुरमुखी नामो वसे मन आई। गुरु के सम्मुख होकर के परमात्मा की सेवा भक्ति को अपने जीवन का आसरा बनाओ पंडित जी। हे पंडित, गुरु के सम्मुख होकर के परमात्मा की सेवा भक्ति को अपने जीवन का आसरा बनाओ। गुरुमुखी सेवा प्राण आधारा, हरि जी राखू हृदय उतारा। हरि को अपने हृदय, अपने मन में टिका करके रखो। गुरुमुखी शोभा साच दोबारा, और गुरु को शरण लेकर के, गुरु की शरण लेकर के तुम सत्य स्वरूप परमात्मा हरि के द्वार पर प्रशंसा प्राप्त करोगे। पंडित हरि पंडु तजु विकारा, गुरमुखी पौजली उतरू पारा। हे पंडित, हरि की गुण स्तुति पढ़ और इसके प्रभाव से विकार छोड़। गुरु की शरण लेकर के तो संसार समुद्र से पार उतर जाएगा। गुरु की शरण लेने से अहम भावना दूर होती है। गुरु की शरण लेने से मन की अहम की मैल आकर के नहीं लगती है, क्योंकि गुरु की शरण लेने से हरि का नाम मन में आ बसता है। गुरमुखी विचों हਉਮੈ जाई, गुरमुखी मैलू न लागे आई, गुरमुखी नामे नामो वसे मन आई। गुरमुखी करम धर्म सची होई, गुरमुखी अहंकारो जलाई दोई, गुरमुखी नामी रते सुख होई, अपना मनु पर बोध हो बुझू सोई, लोक समझाऊं सुने न कोई, गुरमुखी समझूं सदा सुख होई। हे पंडित, गुरु के सम्मुख रहने से सत्य स्वरूप परमात्मा हरि में लीनता हो जाती है। और यही है असली धर्म कर्म। जो गुरु की शरण लेता है, वह अहंकार तथा मेरे तेरे की भावना को जला देता है। प्रभु के नाम में रंग करके गुरु के सम्मुख रहने वाले मनुष्य को आत्मिक आनंद प्राप्त होता है।
हे पंडित जी, पहले अपना मन जगाओ और उन परमात्मा हरि की हस्ती अस्तित्व को समझो। तुम लोगों को शिक्षा देते हो, इस प्रकार कभी कोई मनुष्य उपदेश नहीं सुनता। गुरु की शरण लेकर के तुम आप सही जीवन मार्ग समझो, तुम्हें सदा आत्मिक आनंद प्राप्त होगा। लोक समझाऊं सुनने न कोई, गुरुमुखी समझूं सदा सुख होई। मनमुखी डंफू बहुतु चतराई, जो किछु कमावे सो थाई न पाई, आवे जावे ठहर न काई, मनमुख कर्म करे बहुतु अभिमाना, बग जी लाई वहे नित ध्याना, जमी पकड़िया तब भी पछताना। स्वेच्छाचारी मनुष्य दिखावा करता है, बड़ी चतुराई दिखाता है। आप कुछ जो जीवन कमाता है, वह परमात्मा की दृष्टि में स्वीकृत नहीं होता। वह मनुष्य जन्म मरण के चक्कर में पड़ा रहता है, उसे आत्मिक शांति की कोई जगह नहीं मिलती। स्वेच्छाचारी मनुष्य अपनी ओर से धार्मिक कर्म करता है, लेकिन इससे उसके भीतर अभिमान पैदा होता है। वह सदा ही बगले की तरह समाधि लगाए बैठता है। वह तभी पछताएगा जब मौत उसे आकर के पकड़ेगी। बग ज्यों लाई बहे नित ध्याना, जमी पकड़ी तभी पछताना। बिनु सतगुरु सेवे मुक्ति ना होई, गुर प्रसादी मिले हरि सोई, गुरु दाता जुग चारे होई। गुरुमुखी जाति पति नामे वड्याई, साइर की पुतनी विदारी गवाई, नानक बिनु नामे झूठी चतुराई। सतगुरु की शरण लिए बिना अभिमान आदि से मुक्ति नहीं होती। गुरु की कृपा से ही वह परमात्मा मिलता है। चारों युगों में गुरु ही परमात्मा के नाम की देन देने वाला है। हे पंडित जी, गुरु की शरण लेने वाले मनुष्य के लिए हरि नाम ही उच्च जाति है, उच्च वंश है। परमात्मा हरि के नाम में वह अपना स्वर्ग मानता है। नाम के प्रभाव से ही उसने माया का प्रभाव अपने भीतर से काट करके परे रख दिया है। हे नानक, कहो हे पंडित, परमात्मा के नाम से खाली रह करके दूसरी चतुराइयां दिखाना व्यर्थ है।
नानक बिनु नामे झूठी चतुराई। इस जुग का धर्मो पढ़ो तुम पाई, पूरे गुरी सब सोची पाई, ऐथे अगे हरि नामो सखाई। राम पढ़ो मणि करो विचारो, गुर प्रसादी मैलो उतारो। वादी विरोधी न पाया जाई, मनु तनु फीका दूजे पाई, गुर के शब्दी सच्ची लिव लाई। हे भाई, इस मनुष्य का कर्तव्य पढ़ो। मनुष्य जन्म की सफलता के लिए क्या करनी है? हे भाई, जो मनुष्य गुरु का शरणागत है, पूर्ण गुरु ने उसे ये सूझ दे दी है कि इस लोक तथा परलोक में परमात्मा का नाम ही वास्तविक साथी है। परमात्मा की गुण स्तुति पढ़ो, अपने मन में परमात्मा हरि के गुणों का विचार करो। इस प्रकार गुरु कृपा से विकारों की मैल दूर करो। हे भाई, वाद विवाद करने से या खंडन करने से परमात्मा हरि का नाम प्राप्त नहीं होता। दूसरे आस्वादन में पड़ा हुआ मन आत्मिक जीवन से खाली हो जाता है। शरीर हृदय आत्मिक जीवन से सुना हो जाता है। गुरु के शब्द के द्वारा ही मनुष्य सत्य स्वरूप परमात्मा हरि में लगन लगा सकता है। वादी विरोधी न पाया जाई, मन तनु फीका दूजे पाई, गुर के शब्दी सच्ची लिव लाई। हमें मैला इहु संसारा, नित तीर्थी नावे न जाई अहंकारा, बिनु गुर पेटे जमु करे खुआरा, सो जनु साचा जो अम्मे मारे, गुर के शब्दी पंच संधारे, आपी तरे सगले कुल तारे। गुरु को मिले बिना ये जगत अहंकार के विकार से मलिन हो जाता है। सदा तीर्थ पर स्नान भी करता है, पर इस प्रकार इसके मन का अहंकार दूर नहीं होता। गुरु को मिले बिना आत्मिक मौत इसे दुखी करती रहती है। हे भाई, जो मनुष्य गुरु के शब्द के द्वारा अहम दूर कर लेता है और काम आदि के पांचों को समाप्त कर डालता है, वह मनुष्य सत्य स्वरूप परमात्मा का रूप हो जाता है। वह आप संसार समुद्र से पार उतर जाता है और अपने तमाम कुलों को भी पार उतार लेता है।
गुर के सबदी पंच संधारे, आपी तरे सगले कुल तारे। माया मोही नटी बाजी पाई, मनमुख अंध रहे लपटाई, गुरमुखी अलीपत रह लिव लाई, बहुते भेख करे भेख तारी, अतरी तृष्णा फिरे अहंकारी, आपू ना चीने बाजी आरी। प्रभु नट ने माया मोह का ये सृष्टि रचना का तमाशा बना दिया। इसे देखते करके स्वेच्छाचारी अंधे हुए मनुष्य इस तमाशे से चिपटे रहते हैं, लेकिन गुरु के सम्मुख रहने वाले मनुष्य प्रभु चरणों में सुरती जोड़ करके इस तमाशे से निर्लिप्त रहते हैं। हे भाई, केवल मात्र धार्मिक पहनावे पहनता है, पर उसके भीतर माया की तृष्णा बनी रहती है। वह अहंकार में ही विचरता है, वह अपने जीवन को नहीं परखता है, इसलिए वह मनुष्य जन्म की बाजी हार जाता है। अतरी तृष्णा फिरे अहंकारी, आपे न चीते बाजी आरी। कापड़ परी करे चतराई, माया मोही अति परमी पुलाई, बिनु गुर सेवे बहुतो दुख पाई, नामी रते सदा बैरागी, गृही अंतरी साची लिव लागी, नानक सतगुरु सेवही से पड़ पागी। हे भाई, जो मनुष्य केवल मात्र धार्मिक पहनावे पहन करके ही चतुराई की बातें करता है कि मैं धर्मात्मा हूँ, लेकिन भीतर से माया मोह के कारण दुविधा में फंस करके कुमारगामी बना रहता है, वह मनुष्य गुरु की शरण में ना आने से बहुत दुख पाता है। हे भाई, जो मनुष्य परमात्मा हरि के नाम में रंगे रहते हैं, वे सदा वैरागी हैं। गृहस्थ में रहते हुए भी उनकी लगन सत्य स्वरूप परमात्मा में लगी रहती है। नानक, वे मनुष्य सौभाग्यशाली हैं क्योंकि वे गुरु की शरणागत हैं। नामी रते सदा बैरागी, गृही अतरी साची लिव लागी, नानक सतगुरु सेवी से वड़ भागी।